दर्मशाला में रास्ति सर्व पैंशनर संग और न्यू पैंशनर संग ने सहिएक्ट बैठक आयोजित कर कई एहम फैसलों पर चर्चा की। की अभी कताई बरदाश्त नहीं किया जाएगा रास्ति सर्व पैंशनर संग के रास्ति अध्यक शुवाश शर्मा ने मीडिया के साथ बाचीत के दोरान बताया कि परदेश में कई ऐसे लोग हैं जिने आज तक पैंशन नहीं लगी है और खुद सरकार विधायकों को जमीन द पानी तो इस बार चुनावों में रास्ति सर्व पैंशनर संग और न्यू पैंशनर संग मिलकर अपने परत्याशी मेडार में उतारेगा उन्होंने तरक देते हुए कहा कि न्यू पैंशनर संग में 85,000 के करीब लोग कारे रत हैं और ओल्ड पैंशनर संग के करीब 50,000 के कर जो एक तरफा पढ़कर दोनों राजनेतिक दलों को जड़ से उखाड बाहर फैंक सकता है के अंदर इन दोनों पॉलिटिकल पार्टियों की नौन पे न्यू पेंशन स्कीम और और यह जो एंप्लॉईस है पेंशनर है यह दोना पार्टिय का विरौत करेगा और हम देखेंगे इस राइनिस सिस्टम को ठीक करने के लिए परदेश के अंदर अजाद हो मुद्मारों की की तरफ हम अपना ध्याल लेके जाएंगे उनकी तरफ हम देखेंगे कि अच्छा सा एक विकल्ब परदेश के अंदर दिया जाए ताकि यह जो बारिये पड़ी हुई है परदेश के अंदर एक और भाजबार दूसरी बार कांग्रेस जबकि परदेश की जनता के लिए इसको बता दे इन बुरे हलाग के अंदर और क्या पर अप्शन रही है या तो नोटा की अप्शन है या तो फिर हम लोग अच्छे लोगों को ढूड़ें और उनको कहें कि नहीं यह दोनों पार्टियों का सिस्टम गलत है और आप आईए आप हम आपको हिमाचल का करमचार करेंगे और अगरी मिधान सबाव हैं जो है इंडिपेंडेंस जो हैं वो सरकार बनाएंगे यह प्रण लेके आज हम पंशनर और न्यू पंशन स्कीम के डॉक्टर गलेरिया में साथ पैठे हुए हैं यह हम सारा एक जोंट रिक अंदोलं पूरे परदेश के अंदर खड़े करेंगे यह आप सरकार और प्रक्ष्ट दोनों को में ने करना है जो नोंने करम चारियों पंशन में और उसे बहरबाब करना है या हमारे सेक्ट क्राव लेड़ा है यह निड़ने कोंग्रस और बीजेपी अब अपने आप कर लें